Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और आज हम लोग इस वीडियो में सिनोनिम का Part-7 करेंगे। अप टू Part-6 जो वीडियोस हैं वो सारे बन चुके हैं एंड आई होप आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे। तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम अपना और ये वीडियो आगे कंटिन्यू करेंगे। देखते हैं कि पहला हमारा वर्ड क्या है। पहला जो हमारा वर्ड है वो है हॉस्टाइल। हॉस्टाइल का मतलब होता है किसी के प्रति प्रतिकूल भावना मन में होना, मतलब किसी के खिलाफ कोई भावना मन में होना, having very strong feeling against someone और समथिंग, इसी को बोलते हैं हॉस्टाइल, किसी के खिलाफ मन में भावनाएं होना। अब ऑप्शन के थ्रू हम जानते हैं कि इसका जो सही सिनोनिम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा। ऑप्शन ए देखिए, पुअर मतलब गरीब। Option B is antagonistic. Antagonistic का मतलब होता है हॉस्टिलिटी टुवर्ड्स समथिंग, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। फिर भी ऑप्शन सी देखिए, डिलिंक्वेंट। डिलिंक्वेंट का मतलब होता है, ये एक वर्ड है जो कि यूज होता है about a person behaving badly and tending to commit crime. और अगर मैं इसको और इजी लैंग्वेज में आपको समझा दूं तो आपने सुना ही होगा किशोर अपराधी या फिर बाल अपराधी, ऐसा इंसान जो कि बचपन में ही कुछ अपराध कर दे उसे ही हम बोलते हैं डिलिंक्वेंट। अब ऑप्शन डी देखिए, रेटिसेंट। रेटिसेंट का मतलब होता है इंट्रोवर्ट, ऐसा इंसान जो दूसरे लोगों से बात करने में इच्छा ना रखता हो, अनिच्छुक हो, उसे ही बोलते हैं रेटिसेंट। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा, हॉस्टाइल का जो सही सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी एंटागोनिस्टिक, क्योंकि एंटागोनिस्टिक का मतलब होता है हॉस्टिलिटी टुवर्ड्स समथिंग। तो होप आपको ये वर्ड क्लियर है, इसका सिनोनिम क्या है ये चीज़ भी क्लियर है। अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। अगला वर्ड दिया है हमें एरुडाइट। एरुडाइट का मतलब होता है हैविंग ग्रेट नॉलेज, किसी विषय में बहुत ज़्यादा ज्ञान होना, विद्वान होना, इसे ही बोलते हैं एरुडाइट। अब ऑप्शन ए देखिए, स्कॉलरली। स्कॉलरली मतलब इसका भी सही सेम ही मतलब होगा, हैविंग ग्रेट नॉलेज, मतलब विषय मर्मज्ञ व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जिसे एक विषय में बहुत ज़्यादा ही ज्ञान है उसे ही बोलते हैं स्कॉलरली। तो इसका आंसर तो यही हो जाएगा ऑप्शन ए। लेकिन फिर भी ऑप्शन दो दूसरे दिए हैं उनको भी देखते हैं। ऑप्शन बी दिया है फ्रेंडली। फ्रेंडली का मतलब होता है behaving in a kind and open way, मैत्रीपूर्ण भाव से बर्ताव करना या फिर दोस्ताना, जानते ही हैं आप सभी।
Option C is miserly. Miserly का मतलब तो होता है कंजूसी भरा। Option D is lovely. Lovely मतलब एंजॉयबल, प्लीजेंट या फिर वेरी नाइस, आनंदप्रद, रुचिकर या फिर बहुत ज़्यादा बढ़िया, इसे ही बोलते हैं हम लवली। तो आई होप आपको एरुडाइट का मीनिंग क्लियर है और इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा आंसर ए स्कॉलरली। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड दिया है हमें जेलस। जेलस का मतलब होता है using great energy and enthusiasm, मतलब बहुत ज़्यादा ऊर्जावान या फिर उत्साहपूर्ण। अब इसके आंसर की तरफ हम बढ़ते हैं तो ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन ए है हमारे पास आर्डेंट। आर्डेंट का मतलब होता है शोइंग स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स और लाइकिंग्स फॉर समवन और समथिंग, किसी के प्रति बहुत ज़्यादा भाव दिखाना, बहुत जोशीला होना, अंदर से बहुत उत्साही होना, इसे ही हम बोलते हैं आर्डेंट। ऑप्शन बी देखिए जेलस। जेलस का मतलब होता है किसी के प्रति ईर्ष्यालु होना, मतलब किसी के प्रति अपने मन में जलन पैदा हो, उसे ही बोलते हैं jealous. Option C is furious. Furious का मतलब होता है वेरी एंग्री या फिर वेरी स्ट्रांग एंड वायलेंट, मतलब बहुत ज़्यादा क्रुद्ध, उग्र या फिर प्रचंड, ये मतलब हो जाएगा फ्यूरियस का। ऑप्शन डी देखिए इम्पेशेंट। इम्पेशेंट का मतलब होता है the one who is wanting something to happen soon, ऐसा इंसान जो बहुत ज़्यादा उतावला होता है, आतुर होता है किसी चीज़ के लिए, वो बिल्कुल सब्र नहीं कर पाता, इसी को बोलते हैं इम्पेशेंट। अब जो जेलस हमें वर्ड दिया है विच मीन्स बहुत ज़्यादा ऊर्जावान या उत्साहपूर्ण होना, इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए आर्डेंट, क्योंकि इसका मीनिंग मैंने आपको बता दिया है हैविंग स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स और लाइकिंग फॉर समवन और समथिंग, तो ये हो जाएगा इसका आंसर। अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड दिया है हमें होमेज। होमेज का मतलब होता है स्पेशल ऑनर और रिस्पेक्ट शोन पब्लिकली, मतलब किसी को श्रद्धांजलि देने के लिए सार्वजनिक रूप से कहे गए शब्द, उसे ही बोलते हैं हम होमेज। अब इसका आंसर जानने के लिए हम ऑप्शंस को देख लेते हैं। ऑप्शन ए दिया है हमें ह्यूमिलिटी। ह्यूमिलिटी का मतलब होता है विनम्रता, मतलब a quality of not thinking that you are better than other people. अपने मन में ये भावना कभी पैदा नहीं करना, अपने अंदर ये गुण कभी नहीं लाना कि मैं दूसरे लोगों से बेहतर हूँ और बाकी सब लोग हैं वो मुझसे पीछे हैं। इस फीलिंग को अपने मन में ना लाना, इसी को बोलते हैं ह्यूमिलिटी। ऑप्शन बी देखिए ट्रिब्यूट। ट्रिब्यूट का मतलब होता है do something that is intended to show respect और ग्रेटिट्यूड। ऐसा कुछ काम करें जिससे आप दूसरों को सम्मान दे सके, इसे ही बोलते हैं हम ट्रिब्यूट और श्रद्धांजलि, यही होता है ट्रिब्यूट। ऑप्शन सी देखिए ओबीडियंस। ओबीडियंस का मतलब होता है आज्ञाकारिता।
Option D is allegiance. Allegiance का मतलब होता है loyalty and support for a leader, मतलब जब आप नेता के प्रति निष्ठा या समर्थन का भाव रखें उसे ही बोलते हैं एलिजियंस। तो यहाँ पे जो वर्ड दिया है हमें होमेज, इसका जो सही सिनोनिम होगा वो होगा ऑप्शन बी ट्रिब्यूट, मतलब श्रद्धांजलि या सम्मान देना। तो होप आपको ये वर्ड क्लियर है, इसका सिनोनिम क्लियर है। तो अगला वर्ड देख लेते हैं हम। अगला वर्ड दिया है एट्रोसिटी। एट्रोसिटी का मतलब होता है very cruel treatment of somebody, किसी के ऊपर अत्याचार करना या फिर अति क्रूर व्यवहार करना, इसे ही बोलते हैं एट्रोसिटी। अब ऑप्शन ए देखिए एनवी। एनवी का मतलब होता है ईर्ष्या। Option B is violence. Violence का मतलब होता है हिंसा या फिर कुछ ऐसा काम जिससे दूसरों को हानि पहुंचे, तो ये जो हानि पहुंचाने वाला आचरण होता है इसे भी हम वायोलेंस बोलते हैं। Option C is jealousy. Jealousy का मतलब भी होता है ईर्ष्या, जलन। And option D is absurdity. Absurdity का मतलब होता है बेतुकापन, मतलब रिडिक्यूलसनेस या फिर फुलिशनेस। कभी ऐसा होता है ना कि कोई कुछ बात बोल रहा है और बीच में कोई एक इंसान है वो हंसने लगता है, तो ये हम बीच में से बोल देते हैं कि कितना बेतुकापन है और इतना बेतुकी से भरा हुआ ये व्यवहार कर रहा है, मतलब जहाँ पे नहीं हंसना वहाँ पे भी हंस रहा है, इसी को बोलते हैं एब्सर्डिटी। तो ये जो वर्ड दिया है एट्रोसिटी, जिसका मतलब होता है कि हिंसा करना, और इसका जो सिनोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा वायलेंस, मतलब हिंसा या फिर अत्याचार करना। तो होप आपको ये वर्ड भी क्लियर है। तो फ्रेंड्स, मैंने आज आपके साथ कुछ वर्ड्स को डिस्कस किया है। आई होप आपको इन सारे वर्ड्स के मीनिंग एकदम क्लियर हो गए होंगे। अगर स्टिल डाउट है तो आप वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ, अपने सभी रिश्तेदारों के साथ भी। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। फिर मिलेंगे कल एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.